दोस्तों वेलकम टू आटमोटीव टेक। दोस्तों आपने कई बार ऐसा सुना होगा कि नॉर्माल एर की जगह आप टेर में नाइट्रोजन लिए आपको यह एडवांटेज मिलते हैं नाइट्रोजन के लेकिन यह सच में आपको मिलते हैं या सिर्फ यह एक मित रह चुकी है तो आज की स्वीडियो में हम लोग यहीं दिखने हो ले इसके और इसका कुछ फाइद है नहीं है तो फ्रेंड्स यहां पर सबसे पहले यह समझ के लेते कि इंडिया में कौन से टाइप का नाइट्रोजन मिलता है यहां पर आपको बाहर चे जो दिया जाता है उसमें और जो बाके के परसेंट बची होते होए उसमें सी ओ टू और वाटर वेपर वगएरा वगएरा बाके के कुछ गैसे मिले होए होते है यहां पर आपको 100% नाइट्रोजन नहीं मिलता है तो फ्रेंड्स यहां एड्वन्टेज की बात कर लेते हैं अगर आप नाइट्रोजन ट यह 100% नाइट्रोजन नहीं है इसमें आपको 21% ऑक्सीजन और बाकी का जो बचा कुछा वाटर वेपर और कार्बन डियुक्सेड वगएरा आपको मिला हुआ मिलता है तो यहां पर 100% नाइट्रोजन बिल्कुल भी नहीं है तो फिर आपको बेटर राइड क्वालेटी की उ केमी रिजर्ट मिलने वाले हैं यहां पर दूसरे अड्वेंटेज की बात कर लेते हैं दूसरे अड्वेंटेज यह कि नाइट्रोजन हलका होता है एर से हां कुछ हद तक हलका होता है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आपकी गाड़ी 100-200 किलो तक वेट उसका कम हो वो नहीं बढ़ने देता है नाइट्रोजन हाँ यह सच बात है कि नाइट्रोजन कूल होता है नाइट्रोजन टायर को कुछ हद तक कूल रखता है इतना भी थंड़ा थंड़ा कूल कूल नहीं रखता है कि उसका प्रेशर बढ़े ही ना कुछ हद तक प्रेशर बढ़ता है यानि आप समझें कि 30 PSI आपने भरा हुआ है normal air अगर आपकी normal air जो है वो 5 PSI, 6 PSI बढ़ती है तो nitrogen आपका 4-5 PSI बढ़ सकता है इतना भी वो थंडा नहीं होता है nitrogen 100% nitrogen नहीं है इसके लिए वो इतना effective नहीं होता है कुछ हद तक ही वो काम करता है पूल रखने में आपके tire को यह पर चोथा advantage है कि आपके tire की life बढ़ाता है तो फुर यह बहुत ही myth है यह भी एक tire की life बढ़ाता है ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तो nitrogen बिल्कुल यह आपके tire की life बढ़ाता ही नहीं है तो फिफ्ट पॉइंट है कि nitrogen आपके rim को rust होने से बचाता है अंदर से कुछ उसमें water vapor कम होते हैं और air में water vapor ज्यादा होते है इसके लिए वो ज्यादा rust होता है रिम अंदर से तो फुर यह साज बात है कि nitrogen आपके कुछ हद तक rim को अंदर से rust होने के बचा सकता है क्योंकि उसमें water vapor कम होते है क्योंकि उसमें 78% nitrogen होता है इसके लिए उसमें water vapor के कुछ कम होती है यह तो उसमें water vapor होते हैं ऐसा नहीं कि बिलकुल भी नहीं होते है कुछ हद तक rim को rust होने से वह बचाता है nitrogen air के मुकाबले या पर six advantage जहें कि nitrogen का वो टायर और रिम में से कम होता है यानि आपका pressure जो डाउन होता है एक देड़ माइने बाद टायर का वो कम होता है air के मुकबले हाँ यह सच बात है क्योंकि air के जो molecule होते है वो छोटे-छोटे होते हैं और जो आपके nitrogen के disadvantage की बात ही कर लेते हैं तो यहाँ पर सबसे पहला disadvantage है cost आप अगर मुंबे में फिल कर रहते हैं तो आपको 50 रूपीज पर टायर आपको यहाँ पर nitrogen मिलता है यानि अगर आप कार में भरते है nitrogen चारू टायर में फुल हवा निकाल के आपकी टायर की तो फिर आपको 50 रूपी 50 रूपीज मैंने बाइक में ने डाला है इसके लिए मुझे मालूम नहीं है कार के चार्जेस 50 रूपीज है पर टायर बाइक के भी शायद उतने होंगे तो फिर यह बहुत ही costly है अगर आप nitrogen को refill कर रहते हैं बीच बीच में तो आपको 50 रूपीज चार्जेस देने पड़ चारो टायर के इन्हें बहुत ही costly हो जाता है अगर हम normal air की बात करें तो आप पर कुछ-कुछ petrol pump पर free air available होती है otherwise आप 5 रूपे या फिर 10 रूपे में आज पूरे टायर को fill कर सकते है maximum 20 रूपीज लेते है एर को fill करने के लिए तो फिर यह बहुत ही cheap है air nitrogen के मुकाबले तो कोई भी service center या फिर कोई भी company चाहे वो BMW हो चाहे वो Mercedes हो कोई भी आपको यह नहीं कहिएगा कि आप nitrogen डाले अपने टायर में क्यूंकि वहां भी आपको nitrogen की सुवीदा नहीं मिलती है आप अगर service station में चले जाए हुंडा में जाए हुंडा में जाए फोड में जाए वहां पर nitrogen यूज करते हैं तो फिर हम लोग क्यों ना यूज करें तो फिर दोस्तों वह 100% nitrogen होता है आप एक बाद ध्यान रखिए 100% nitrogen और यहां पर 100% nitrogen नहीं मिलता है आपको मैंने पहले के दिया 100% nitrogen का advantage बहुत सारे लेकिन यह nitrogen है जो हमारे हम मिलते है उसका advantage बहुत दी कम है तो फिर अच्छा है वैसा है सब आपको मैंने clear कर दिया है तो आपको यह वीडियो कैसा रगा मुझे जरूर कमेंट सेक्शन में बताइए और इस वीडियो को like कीजे मेरे चैनल को subscribe कीजे और share कीजे और मैं इसे तरह आपको आने वाले वीडियो में मिलता हूँ